राजपाल से क्या बात है राजपाल महोदय से आपको जरूरी है कि हाथे ये करें अच्छा ठीक है ठीक है लिए अच्छा रहे हैं अच्छा आप फटो खिंग कर अच्छा आप फचास वा रहां थ्यार क्या ना चाहते हो कर दो पर है कर दो है कि अच्छा आप इसमें अच्छा ना सामने साथ होते गया है अच्छा एक इह वह लोगा सब के आफ आप फोटो किराफर भाई ए फोटो किराफर पर बाई तांत रहिए जिपाल से भिलकर बाहर निकले हैं सुबह दिलने से 12 बुजे पहुंचे थे समय हमें मिला हम यहां पर बर्तमान राजमितिक प्रिस्थितियों पर बात किया सभी बातों से उनको अवगत कराया और जब मंत्री मंडल और हमारे नेता पद की बात जब आई इसकी भी चर्चा किया और अंत्रता हमने यही अपना निवेदन उनसे किया कि जो नेता पद विधान मंडल का नेता के रुप में जो चुनाओ माननीय नितीष कुमार जी का हुआ है माननीय यह अवैद है चुकि उसके लिए बैठक बोलाना नेता जो होता है लिस्टरेशर पार्टी का उसका फर्ज है जिसका नेता अभी हम है और दूसरी बात की सदन का नेता वही आदमी हो सकता है जो उस सदन का सदस हो तो ना तो उस सदन के ये सदस हैं और ना बिधायक दल का मामला है तो बिधायक दल का बैठा क्यों किया गया वो अनधिक्रित था उसके लिए कोट में भी लोग गए हैं और यह हम उनको समझाया और कहा कि सर आप तो खुद रह चुके हैं स्पीकर आप समझ सकते हैं इस बात को तो सारी बात को उन्होंने बहुत गौर पूरवक सुनने की किरपा की और कहा कि हम उचित निना लेंगे रही बात कि जिस सकती परिक्षान या जिस बहुत सावित करने की बात उनलोग कर रहे हैं हम कहां उससे भाग रहे हैं हम तो सिर्फ कर रहे हैं कि चुकी हम इस रेचर पार्टी और विधायक दल की बैठक और लेडी बुला चुके हैं बजट सेशन हम बुला चुके हैं तो वै पर चुन करके अगर उनको क्लेम किया जाता है तो इस पर आपको आपको आपना बिवेक से काम लेना है और जहां तक जिस दिन आप कह दीजिए अब हम आपके ऊपर छोल देते हैं कि कब आप हमारी सक्ति परिछन की बात कहते हैं या बहुमत सावित करने की बात कहते हैं आप हमको यही खाली बता दीजिए और हम यही कहना चाहते हैं कि सेक्रेट बैलेट से भोटिंग हो और भोट कि आपको जो उचित बुझाए वो किजिए हम तयार है उसका संबैधानिक पक्ष है उस पक्ष को हम देखेंगे अभी पत्र हमको नहीं मिला है अगर पत्र मिल जाएगा तो उसके बैधानिक पक्ष क्या धार पर हम लोग सुझेंगे अब हर बात नजायज हो रही है हर बात में किसी परकार से गरीबों को दवाने की बात सब दिन से चली है तो यहां भी एक साजिस चल रही है उस साजिस का सिकार हमको बनाया जा रहा है लेकिन कानून है ना अब सब तरह की बात है कानून क्या धार पर सारा काम होगा कितने विधायक साथ है माजी जी कितने जेडियू के विधायक आपके साथ है क्यों नहीं गुत्मा बहुत से ऐसे लोग है कि अपना चेहरा नहीं दिखलाना चाहता आपके डर से यूकि उनके नजदिक में बहुत महावली लोग है कितने विधायक संपरक है अब ही सब हम नहीं बताएंगे कितने सब पर अब जो भी है कल भी हमने डिली में कहा कि नुवार एक सीर में कितना बाल तो हुजूर सामने आता है यह कि आपको वी दा काना है यह के लिए बोल देंगे बोल देंगे अन्तरे नितिश कुमार हुँंगे या नहीं अभी ये तय नहीं क्योंकि जीतन राम बाजी ने कहा है कि हम शक्ति परिक्षन के लिए तयार हैं सीक्रेट बैलिट से हो वोटिंग बहुमत साबित करेंगे नितीश कुमार पर सवाल उठाते हुए का कि नितीश कुमार का चुनाफ जो है वो अवैद है असम वैधानिक है विधायक दल के निता हम है यानि कि जीतन राम मांजी है नितीश तो सदन के सदस से तक नहीं है हम अदालत भी गए हैं अद्यक्ष की लोग सबा विधान सबा अद्यक्ष के शिकायत भी जीतन राम मांजी ने राज जपाल से की है और ये कहा है कि यहां पर हर बात नाज़ायज हो रही है हमारे खेलाफ साज़िश हो रही है बहुत से विधाय कैसे हैं जो गुपत मतदान करना चाहते हैं यानि कि अपनी बात सामने रख दी है यहां पर शक्ति परिक्षण के लिए पूरी तरह से तयार है जीतन राम मांजी और कहा है कि हालांकि विधायकों की तादात तो उन्होंने नहीं बताई संक्या तो अभी नहीं बताई है लेकिन ये जरूर कहा है कि हाँ मैं अपना बहुमत सिद्ध करने के लिए पूरी तरह से तयार हूँ लेकिन जब भी मतदान हो वो सीक्रेट बैलिट से हो और नितीश कुमार पर सवाल उटाते हुए कहा है कि नितीश कुमार इस सदन के सदसी नहीं है और उनका विधायक दल के निता के तोर पर जो चुनाव हुआ है वो असम वैधानिक है अवैद है एक बड़ी चुनाटी नितिश कुमार को दे दी है जीतन राम मानची ने आप ने रही हमारे साथ हम ओते हैं बसकुछी देर में हाज़र देखते रहिए नितिश कुमार विधाएक दल के निता नहीं है उनका चुनाव वैध है, आसम वैधानिक है हम शक्ति परिक्षन के लिए तयार हैं राज जपाल से दूसरी बार मिलने के बाहर आकर जीतन राम मांची ने कहा है विधायक दल के निता हम हैं नितीश सदन के सदसे नहीं हैं अदालत में भी हम गये हैं अध्यक्ष की भी शिगायत की है हर बायत नाजायस हो रही है हमारे खलाफ साज़श हो रही है बहुत से विधायक गुप्त मतदान करना चाहते हैं तमाम तरह क्यारोब नितीश कुमार पर लगाते हुए जीतन राम मांची ने कहा है कि मैं ही मुकी बंदरी हूँ और सदर में बहुमत के लिए तैयार हूँ राज जपाल से मिलकर उन्होंने सारी बाते कहा दी और ये भी कहा है कि सीक्रिट मतदान हो गुप्त मतदान की बाद जीतन राम मांची ने कही है नितीश कुमार पर सवाल उठाते हुए ये कहा है कि विधाएक दल के नेता के तौर पर उनका जो चुनाव हुआ है वो घलत है और हमारे खिलाफ हो रही है साज़ेश यानि कि अबराज जपाल पर है कि वो किसे आम अंतरत करते हैं सदर में अपना बहुमत सिद्ध करने के लिए बने रही है हमारे साथ देखते रही है आज तक